कि अग्याइब तो आपकी यूट्यब चैनल वर्ल्ड ऑफ इंवेस्ट्मेंट ट्रेड में आज हम बात करने जा रहे हैं आलोक इंडस्ट्री शेयर के बारे में जो कि आज करीब यह बढ़ रहा है और अभी मंभेट चालू है यह 15 से 20 परसेंट भी जा सकता है इसके बहुत बड़ी न्यूस उसके न्यूस के बारे में जानेंगे इसके फंडमेंटल के बारे में जानेंगे तो सबसे पहले देखते हैं आज ये करीब ओपन हुआ 22.40 पे और इसने अभी तक हाइस बना चुका है 25.75 का और अभी ट्रेड हो रहा है तो अभी 25.05 पर ये ट्रेड कर रहा है तो आज करीब ये पंदरा परसेंट अभी ऊपर चल रहा है और अब देख सकते हैं पिछले कुछ दिनों से यहां पर कॉंसलेट हो रहा था 20-21 के आसपास असके बाद ये वह बढ़ना चल हुआ है तो इसके पीछे का न्यूस जानेंगे इंपॉर्टेंट न्यूस तो इसके न्यूस है आप पढ़ सकते हैं पीछ गोल सेट्स एक्सपोर्ट टार्गेट फॉर टेक्स्टाइल इंडस्ट्री एट 100 बिलियन अब फ्रॉम 33 बिलियन तो यूनियन मिनिस्टर प्रीश गोले रहास्ट इंडस्ट्री तो इंक्रीज टेक्स्टाइल एक्सपोर्ट वेली फ् टार्गेट टक है तो इसके जाएंट से आलोग इंडस्ट्री काफी फायदा होने वाला है क्योंकि वह भी एक्सपोर्ट करते हैं काफी बड़ा और उनके पास क्यापेसिटी भी है और इंफ्रस्रेक्ट्चर भी है सब चीज़ उनके पास तो आने वाले टाइम में उनके सा लाए गया है जो एक्सपोर्ट का जो है नंबस बढ़ा है और एक और इंपोर्टेंट न्यूज है आप देख सकते हैं यहां पर इंसेंटिव की बात कर रही है कि इंसेंटिव जो है 2.5% दिया जाता था अभी उसको बढ़ा करके 4.5% किया जा रहा है एक्सपोर्ट आफ य इंडस्ट्री के काफी स्कोप है और इसका रेट भी कम है और लेकिन कैपसिटी ज्यादा है पोटेंशल ज्यादा है इस कारण से यह शेर बढ़ने के बहुत जादा चांस तो यह एक इंपोर्टेंट न्यूस था आइए थोड़ा देखते हैं इसके फंडमेंटल के बारे मे देखेंगे अधे बढ़ने के अधे हैं ज्यादा उतन तो चांस इसके एठेकेंगे शचेया उद्सकुने था और पर वह लिए बढ़ने के बहुत जादा चंस है आप सभी को पता होगा आलोक इंडस्ट्री को रिलांस ने खरीदा हुआ है इसके बढ़ने के काफी ज्यादा चांस हैं और अनिंग पर शेर देखेंगे 2021 में माइनस 15.19 है और उसे पहले जो 2020 में 9.05 था तो घटा इसमें बट ये अर्ली बेसिस पे और अभी चेंजेज हो रहे हैं तो ये बढ़ने के चांसे हैं कि ने प्रॉफिट रिवेंग्यों शेर ये रोल्डिंग पैटन देखेंगे प्रोमोटर के पास जो है लगातर 75 परसेंट है अमानी जी के बस 75 परसेंट है ये फाइए के पास देखेंगे फाइए ने इसमें देखें बढ़ाया अपना स्टेक जून 2021 में 1.3 परसेंट कर दिया उससे पहले देखेंगे 0.9 इसमें 22.95 उससे पहले 23.38 तो पॉब्लिक बस देखेंगे हलका सा घटा है तो बेसिकली आप देख सकते हैं अपने स्टेक बढ़ा है काफी बढ़ा आप देख सकते हैं बाहर ग्राफ में काफी बढ़ा बढ़ा है इनका शेयर होल्डिंग तो ये थे इसके कंपनी के फाइन काफी कर रहे हूं और काफी उनका टारगेट है काफी उपर ले जाने का तो ये कंपनी पर जाने के बहुत ज्यद्द चंशते हैं इसका है जो देकते हैं सकरेंगे नहीं कोशकर शुकूकर करें ऐसका अब है जो 60 रुपीस तक कर सकता है, 60 रुपीस तक यह जा सकता है, और long term में तो यह काफी उपर जाने का chances है, क्योंकि इसके infrastructure सब चीज है, अच्छी कमपनी, अच्छी शेर पास भी कुछ quantity रखा हुआ है आप उतना ही quantity ले जो थोड़ा रिस्क ले सकते हैं जदा बड़ा amount लगाने का यह मेरा point of view है कि जदा बड़ा amount लगाना नहीं चाहिए क्योंकि थोड़ा इसमें लगाई है यह फिर आप एक और काम कर सकते हैं कि एक स्टॉप लगा करके करीब 17.90 यह फिर 16 का स्टॉप लगा कर सकते हैं और 16 के असपास आएगा तो आप बाहर निकल सकते हैं तो यह भी काम कर सकते हैं लेकिन quantity थोड़ा कम रखें यह मेरा point of view है यह मेरा suggestion है यह मेरी सोच है आप अपना खुद का decision ले खुद का investment करें थोड़ा research करें उसके बाद ही अपना पैसे लगा है क्योंकि आपका पैसा है तो आपको यह कैसा लगा आप मुझे comment करके बता सकते हैं और आपको क्या लगता है कि यह कितना तक जा सकता है आप comment करके भी बताएं आपका अ पिलिग्राम चानल है जहाँ पर मैं फ्री के इंटर डे फीचर ऑप्शन और स्विंटरी के कॉल देता हूं वह केवल बिल्कुल फ्री है आप उससे जाकर के जोइन कर सकते हैं वह आप जो भी कॉल दिये जाते हैं वह केवल एजिकुशन परपस के लिए है तो इस तरीके से मैं यह वीडियो खतम करता हूं आप यह आलोक इंडर्स्ट्री शेयर में इंवेस्ट्मेंट करते हैं तो यह शेयर आपके लिए प्रफेटेबल रहा है मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद